नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. बुध का राशि परिवर्तन हो रहा है और बुध का ये परिवर्तन अपने आप में बहुत अद्भुत है, क्योंकि पूरे 18 वर्षों के बाद ऐसा संयोग बना है जो जीवन में बहुत बड़े बदलाव लेकर आएंगे और छह राशियां बहुत लकी रहने वाली है। लेकिन बाकी की छह राशियों पर इनका प्रभाव कितना सकारात्मक है और कितना निगेटिव, ये भी हम आज आपको बताएंगे। और बुध जब मिथुन राशि में आएंगे तब राहु का साथ मिलेगा इनको। राहु के जो दोष हैं, जो अवगुण हैं, बुध के आने से समाप्त हो जाएगा और बुध राहु दोनों मिलकर जीवन में ढेर सारी खुशियां भी देंगे। तो चलिए समझते हैं बुध मिथुन राशि में आकर राहु के साथ क्या बदलाव लाएंगे। देखिए मेष राशि वालों, आपके पराक्रम भाव में जब बुध देव आएंगे तृतीय भाव में, तब ऐसे में छप्पर फाड़ सफलताएं हैं, आकस्मिक धन लाभ है, विद्यार्थियों के लिए अच्छी जॉब है, लेकिन किसी से वाद विवाद ना करें और शत्रुओं से थोड़ा सावधान रहें, क्योंकि शत्रु विरोधी आपको परेशान कर सकते हैं, आपसे जल सकते हैं। जो जल रहे हैं आपसे अभी तक दुश्मन है वो थोड़ा एक्टिव हो जाएंगे, लेकिन आप अपनी बुद्धि के बल पर उनको परास्त भी करेंगे। पर धन के मामलों में आप लकी रहेंगे। वृषभ राशि, आपके धन भाव में बुधदेव आ रहे हैं, अभी तक आपके लग्न में थे, अब धन के मामलों में खुशियां आएंगी। वाणी आपका बहुत प्रभावशाली होगा, आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, आकस्मिक धन लाभ के योग बीच-बीच में बनते चले जाएंगे और वो भी पूरे सत्तर दिनों तक। इस समय अपनी वाणी का जादू बरकरार रखते हुए हर काम आप आराम से करेंगे और सफल भी रहेंगे। लव लाइफ के लिए भी बहुत खूबसूरत वक्त है। बात करें अगर मिथुन की, तो आपके तो लग्न में आ रहे हैं बुधदेव, आपके राशि के स्वामी हैं। अब राहु देव जो कष्ट दे रहे थे जीवन में, उससे मुक्ति मिलेगी। आप पर ढैया भी चल रही है शनिदेव की। अब यहाँ मन और बुद्धि दोनों ही आपका पॉजिटिव सोचेगा। अब आपकी वाणी का वेट बढ़ेगा, रुके हुए तमाम कार्य पूरे होंगे और सबसे अच्छी बात क्या है कि संतान प्राप्ति के योग बनेंगे, अपना मकान, भूमि, भवन, वाहन का सुख मिलेगा और इसके साथ ही विदेश से जितने भी काम होते हैं वो तमाम चीज़ें आपके लिए मार्ग खुल चुके हैं। अब आगे बढ़ना है आपको, आप लकी हैं और इस समय का फायदा नहीं उठाएंगे तो 18 साल इंतजार करना होगा। कर्क राशि, आपके बारहवें भाव में ये परिवर्तन है, बुधदेव आ रहे हैं तो धन के मामलों में जरा संभल के रहें। किसी को भी पैसे दे लेने के पहले दो बार सोच लें। और इस समय बुध कर्क राशि के स्वामी चंद्रमा है और बुध और चंद्रमा दोनों में शत्रुता है। अपने स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा।
हालांकि इस महायोग का बेनिफिट आपको नहीं मिलेगा, लेकिन हाँ विदेश से लाभ होने के योग बनेंगे। तो ये चीज़ें आपके लिए बेहतर रिजल्ट दे रहे हैं। सिंह राशि, आपके ग्यारहवें भाव में लाभ भाव में जब बुध देव आएंगे राहु के साथ, तब आप जो अभी तक कर्म कर रहे थे उसके फल आपको नहीं मिल रहे थे, वो अब मिलेगा। यानी लाभ मिलने के योग, कर्म का फल मिलने के योग अब बन रहे हैं। तो आप इस समय दिन रात एक करके मेहनत करें, इस समय का पूरा फायदा उठाएं। आपका मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा सब बढ़ेगा। अपना मकान, भूमि, भवन, वाहन का भी सुख मिलेगा। आप लकी हैं और 18 वर्षों के बाद जो Rajyog बना है उसका सुख भी भोगेंगे। कन्या राशि, आपके तो स्वामी है बुधदेव और आपके दसम भाव में राहु के साथ अब कर्म भाव में जब आएंगे तो आप कर्म प्रधान होंगे। आपके अंदर कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। आप कोई भी काम करोगे तो उसके अंत तक जाओगे और सफल भी रहोगे। जॉब प्राप्ति के योग बन रहे हैं और धन के मामलों में आकस्मिक धन लाभ होते चले जाएंगे, लेकिन मेहनत करना होगा। आप मेहनत करोगे जिस अनुसार उससे कहीं ज़्यादा लाभ होगा। ये समय विदेश से लाभ कराएगा। विदेश में जॉब करते हैं, विदेशी कंपनी में नौकरी करते हैं, विदेश से जुड़ा हुआ कोई आपका कारोबार है, उसमें लाभ है। तुला राशि, आप तो बड़े किस खुशकिस्मत हैं, क्योंकि इस समय पूरे 18 साल के बाद ये योग बना है, धनवान बनाने वाला योग। तो तुला वालों, आपके नवम भाव में भाग्य स्थान में सौभाग्यशाली हैं आप। फिल्म मीडिया, ग्लैमर वाले फील्ड से जुड़े हैं तो किस्मत का सिक्का चलेगा और कार्यों में सफलता मिलने के साथ आकस्मिक धन लाभ होते चले जाएंगे। खासकर विदेश से जुड़ा हुआ कोई भी कार्य है तो बहुत सुंदर योग है। आकस्मिक धन के मामलों में लकी हैं। वृश्चिक राशि, आठवें भाव में बुधदेव, थोड़ा कष्ट, क्योंकि यहाँ पर आपकी वाणी में थोड़ा सा क्रोधपन बढ़ सकता है, कड़वाहट बढ़ सकता है, तो वाणी का ख्याल रखें। ज़्यादा उग्र स्वभाव के मत होइए, वाणी में मधुरता रखिए और अपने जीवन साथी के साथ संबंध बेहतर बनाकर रखिए। साथ ही अपना स्वास्थ्य का भी ध्यान रखें, तनाव से बचिए और इस समय धन के मामलों में सतर्क रहिएगा, किसी को उधार देने लेने से बचिएगा, नहीं तो पैसे डूबेंगे। धनु राशि, आपके इस समय सप्तम भाव में आ रहे हैं। अब बुध और राहु सप्तम भाव में होंगे तब यहाँ पर धन के मामलों में बड़े खुशकिस्मत होंगे आप। पार्टनरशिप में व्यवसाय है तो भी लाभ, जीवन साथी से संबंध बेहतर होंगे, लेकिन किसी भी तरह का वाद विवाद से बचने की 100% कोशिश करें और दाम्पत्य जीवन में थोड़ा सा आप झुक कर रहें तो बेहतर है। वैसे चीज़ें बेहतर है, विदेश से लाभ होता दिखता है तो समय का फायदा आपको उठाना चाहिए। मकर राशि, आपके छठे भाव में बुध के आने से आप इस समय विद्यार्थी हैं, प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो सफल होना तय है, क्योंकि सफलता मिलने के चांसेस बढ़े हुए हैं। तो मेहनत भी उतने ही परसेंट में कीजिए, बहुत मेहनत कीजिए, क्योंकि आपका इस समय सिक्का चलने वाला है। जो व्यवसायी है, अभी तक जो भी आप कर रहे थे उसमें जितनी भी आपको रिजल्ट मिल रहे थे उससे कहीं ज़्यादा अब मिलेंगे, क्योंकि अब यहाँ पर आप चुनौतियाँ स्वीकार कर रहे हैं। बुध आपको बुद्धि दे रहे हैं कि तमाम जगह आप पुरुषार्थ के अनुसार अपने भाग्य में वृद्धि करें, यानी कर्म प्रधान होइएगा और चीज़ों को अपने पक्ष में कीजिएगा। कुंभ राशि आप तो सबसे लकी हैं, क्योंकि पूरे 18 साल के बाद आपका किस्मत खुलने वाला है। जो पढ़ाई करते हैं उनके लिए बहुत अच्छा है, एक अच्छी जॉब मिल रही है। लव लाइफ में लव मैरिज कर सकते हैं, संतान प्राप्ति के योग हैं, संतान से सुख मिल रहा है, विदेश यात्रा, विदेश से लाभ और आकस्मिक धन लाभ तो पूरे उनहत्तर सत्तर दिनों तक होगा। आपके लिए बहुत खूबसूरत वक्त है, मेहनत कीजिए, मेहनत का फल हमेशा मीठा होता है और आपके लिए तो बहुत खूबसूरत वक्त है। मीन राशि, इस समय अगर आप चाहते हैं जीवन में कुछ नई चीज़ें खरीदें, अच्छा वक्त है और इस समय अपना मकान, भूमि, भवन, वाहन ले सकते हैं। जीवन साथी के साथ भी बहुत अच्छा वक्त गुजरेगा। वैसे तो यात्रा के योग भी बन रहे हैं और धन मिल रहा है, धन आ रहा है, हालांकि खर्च होंगे पर सुख साधनों पर। अपना मकान, भूमि, भवन, वाहन लेने के भी योग बनते हैं, तो इस मामलों में भी आप खुशकिस्मत हैं, आपके लिए इस समय अच्छा है। तो अब हम आपसे विदा लेते हैं। पसंद आ रहा हो तो लाइक कर सब्सक्राइब करें। हर हर महादेव। धन्यवाद।